हेलो स्टूडेंट्स, तो अब तक हमने मैटर के प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ा कि मैटर की क्या क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं, they have space between them, their particles are continuously moving etcetera. So आज का हमारा टॉपिक है change in state of matter. Change in state of matter का मतलब है जो मैटर है वो अपनी स्टेट चेंज करता रहता है। स्टेट मतलब सॉलिड से वो लिक्विड हो जाएगा, लिक्विड से वो गैस हो जाएगा, मतलब कि वो अपनी स्टेट चेंज कर सकता है। जो उसकी सॉलिड स्टेट है वो उसे चेंज कर सकता है इनटू लिक्विड, और लिक्विड स्टेट को वो गैस को गैस में चेंज कर सकता है। तो अब वो कैसे चेंज करता है वो देखते हैं हम। तो फर्स्ट है हमारा टेम्परेचर, ठीक है, कि टेम्परेचर जो उसकी स्टेट्स है उसको चेंज करने में कैसे मदद करता है, that is effect of temperature, ठीक है। तो इफ़ेक्ट ऑफ टेम्परेचर में हमारे पास है तीन कंडीशंस। पहले तो वो टेम्परेचर के इफेक्ट से सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट होगा, फिर वो टेम्परेचर की हेल्प से लिक्विड से गैस में कन्वर्ट होगा। तो फर्स्ट हम देखते हैं कि कोई भी जो सॉलिड है वो लिक्विड में कैसे कन्वर्ट होता है, ठीक है। तो जब आप एक सॉलिड पार्टिकल को या फिर एक सॉलिड स्टेट को जब आप हीट प्रोवाइड करते हो तो वो क्या लिक्विड में चेंज होता है। कैसे? जब आप किसी सॉलिड को हीट प्रोवाइड करते हो, जो उसके अंदर के पार्टिकल्स हैं, आपको पता है ना, व्हेन हीट इज़ सप्लाइड, जब हीट इंक्रीज होती है या टेम्परेचर इंक्रीज होता है, ठीक है, टेम्परेचर इंक्रीज होता है, इंक्रीज इन टेम्परेचर होगा तो काइनेटिक एनर्जी बिटवीन पार्टिकल्स क्या होगी, increase. Kinetic energy between particles increases, ये हमने प्रॉपर्टीज़ ऑफ मैटर में पढ़ा, ठीक है। जब उसकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होएगी मतलब कि पार्टिकल्स बहुत तेज़ चल रहे हैं, जब पार्टिकल्स बहुत तेज़ चल रहे हैं तो फिर जो फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन होती हैं, forces of attraction between solids are overcomed. Overcomed मतलब कि वो जो forces of attraction between solid है वो लूज होने लगती हैं धीरे धीरे, और एक स्टेट ऐसा आता है जब सॉलिड के पार्टिकल्स की सारी एनर्जी होती है वो लूज होके किस में कन्वर्ट हो जाता है, सॉलिड लिक्विड में, ठीक है। जो फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन है वो बहुत कम हो जाती है और पार्टिकल्स जो हैं वो फ्रीली मूव करने लगते हैं, ठीक है। तो ये कब होगा आपका, जब आपका टेम्परेचर इंक्रीज होगा। तो सिंपल सा कंसेप्ट है, with increase in temperature kinetic energy increases and the forces of attraction between solids are overcome, ठीक है, which leads to conversion of solid into liquid, जो कि सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करता है। अब देखो इस जो पूरा प्रोसेस है इससे रिलेटेड हमारे पास कुछ टर्म्स हैं। तो फर्स्ट है हमारे पास मेल्टिंग पॉइंट, ठीक है।
मेन टर्म्स ही हैं इसमें नोट करने वाली। मेल्टिंग पॉइंट आपने देख लिया टेम्परेचर का इफेक्ट कैसे होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, पार्टिकल्स फ्रीली मूव करने लग जाएँगे, पार्टिकल्स फ्रीली मूव करेंगे तो सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो मेल्टिंग पॉइंट में क्या आता है हमारे पास, ठीक है, the temperature at which solid starts converting into liquid is called melting point. इसके डेफिनेशन आप सिंपल सा याद कर सकते हो। मेल्टिंग मतलब, मेल्ट मतलब पिघलना, मेल्ट मतलब पिघलना। तो मेल्टिंग पॉइंट क्या हुआ, जिस टेम्परेचर पे जो सॉलिड है वो मेल्ट होना शुरू हो जाए तो वो क्या होगा, जब सॉलिड मेल्ट होगा, आइस क्यूब मेल्ट होगा तो लिक्विड में कन्वर्ट होगा ना, तो वो टेम्परेचर जिसमें सॉलिड कन्वर्ट होके लिक्विड बन जाए उसे क्या बोलेंगे आप, मेल्टिंग पॉइंट। और दूसरी टर्म है इसमें लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। अब जो मेल्टिंग स्टेट होती है, फ्यूजन एस आई ओ एन है, जो हमारी मेल्टिंग स्टेट होती है उसे हम, मेल्टिंग पॉइंट होता है उसे हम लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन भी बोलते हैं या फिर फ्यूजन भी बोलते हैं, जो कि प्रोसेस होता है जिसमें हमारा सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होता है उसे फ्यूजन भी कहा जाता है। तो लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन हमारे पास क्या है यहाँ पे, हीट एनर्जी, या फिर आप स्टार्ट करोगे amount of heat energy required to change 1 kg of a solid into liquid, ठीक है। अमाउंट ऑफ, देखो यहाँ पे क्या है हमारे पास मेल्टिंग पॉइंट में टेम्परेचर, ठीक है, और यहाँ पे क्या है हीट एनर्जी। तो हीट एनर्जी किस रिलेटेड हुई, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, मतलब लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन किस रिलेटेड है, हीट एनर्जी, ठीक है। तो अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी, जितनी हमें हीट चाहिए होती है एक सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए, उसे क्या बोलेंगे हम, latent heat of fusion. Fusion यहाँ पे उस प्रोसेस को भी बोलते हैं जिसमें हमारा सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होता है, ठीक है, उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, फ्यूजन, ठीक है। ये थे हमारे effect of temperature when solid changes to liquid, ठीक है। ये वाली स्टेट हमारी होगी सॉलिड टू लिक्विड। अब देखते हैं, ये हो गया हमारा फर्स्ट, क्या हो गया फर्स्ट। अब सेकंड देखते हैं, अगर लिक्विड सॉलिड में, सॉरी लिक्विड गैस में चेंज हो तो क्या होगा विद इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, ठीक है।
तो हम नॉर्मली लिक्विड को गैस में बदलने के लिए क्या करते हैं? बॉईल करते हैं पानी को। तो बॉईल करेंगे ना तो ऊपर आपने देखा होगा भाप उड़ता है, तो वो भाप क्या होता है? गैस। वो भाप गैस होता है ना, भाप मतलब वेपर्स, देखा है सबने। तो वो कैसा होगा, जब आप लिक्विड को हीट अप करोगे, उसका टेम्परेचर रेज करोगे, तो वो किसमें कन्वर्ट होगा? गैस में। तो अब इससे रिलेटेड हमारे पास टर्म क्या है? बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। वहाँ देखो सॉलिड मेल्ट हो रहा था तो उसका क्या था? मेल्टिंग पॉइंट। यहाँ पे लिक्विड क्या हो रहा है? बॉयल, तो उसका क्या होगा? बॉइलिंग पॉइंट। तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? द टेम्परेचर, ये भी देखो टेम्परेचर से रिलेटेड टर्म है, the temperature at which a liquid starts boiling. Simple, वो टेम्परेचर जिसमें जो लिक्विड है वो स्टार्ट बॉयल करना स्टार्ट कर देता है at atmospheric pressure. Atmospheric pressure मतलब उसे जो हमारी एटमॉस्फेरिक कंडीशन है, एटमॉस्फेरिक कंडीशन जो हमारे एटमॉस्फेयर में कंडीशन है, टेम्परेचर, सनलाइट वगैरह, ये सब वैसा ही रहेगा। एट एटमॉस्फेरिक प्रेशर मतलब कि जो प्रेशर एटमॉस्फेयर अप्लाई कर रहा है उसी पे ही कोई अगर वाटर बॉईल करना शुरू कर देता है तो उसे क्या बोलते हैं? बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। ये थी हमारी बॉइलिंग पॉइंट टर्म। अब नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास इसमें, देखो पहले सॉलिड से लिक्विड में चेंज हुआ तो दो चीज़ें थी हमारे पास, मेल्टिंग पॉइंट और लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। अब यहाँ पे क्या है? Boiling point and latent heat of vaporization. Latent, latent heat of vaporization. Vaporization का क्या मतलब है यहाँ पे? वो प्रोसेस जिसमें लिक्विड वेपर्स में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है। The process of conversion of liquid into vapours या फिर गैस, ठीक है। तो लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन क्या हुआ यहाँ पे? ये भी amount of heat energy required, required to convert a liquid into vapours. देखो लेटेंट का मतलब होता है हिडन, लेटेंट का मतलब क्या होता है? हिडन मतलब छुपी हुई, ठीक है। लेटेंट का मतलब हुआ छुपी हुई, और यहाँ पे हीट है तो हम सिंपल सा ये कंसेप्ट याद कर सकते हैं, अमाउंट ऑफ हीट, ठीक है। अमाउंट ऑफ हीट, लेटेंट है, छुपी हुई हीट है ना, तो उससे हम ये याद रख सकते हैं अमाउंट ऑफ हीट। अब वेपराइजेशन से में क्या होगा? लिक्विड टू वेपर, ठीक है। और आपका फ्यूजन में क्या होगा? सॉलिड टू लिक्विड। तो ये चार डेफिनेशंस थी आपकी टेम्परेचर से रिगार्डिंग कि जो टेम्परेचर है वो किसी भी मैटर को जब वो स्टेट चेंज करता है तो कैसे इफेक्ट करता है। अब नेक्स्ट है हमारे पास इफेक्ट ऑफ प्रेशर।
नेक्स्ट क्या है हमारे पास? इफेक्ट ऑफ प्रेशर। ठीक है, अब इसमें क्या है, प्रेशर की हेल्प से हम क्या करते हैं, जब हम किसी गैस पे प्रेशर अप्लाई करते हैं तो वो डायरेक्ट लिक्विड में चेंज हो सकती है। मतलब कि इस स्टेट में हम क्या पढ़ेंगे, gas to liquid, conversion of gas to liquid. ठीक है, on applying pressure and reducing temperature, मतलब कि हम प्रेशर को बढ़ाएँगे और टेम्परेचर को रिड्यूस करेंगे। ठीक है, तो क्या होगा, gases changes to liquid, simple सा इतना सा इसमें तो। ठीक है, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं हम लोग, इस प्रोसेस को हम सब्लिमेशन भी बोलते हैं। आपकी टेक्स्ट बुक में डेफिनेशंस गिवन है, मैं आपको टिक करके दूँगी या फिर बाद में नोट डाउन करवाऊंगी। तो इसका एग्जाम्पल है हमारे पास एक सॉलिड CO2, ये आपकी डायरेक्ट गैस में चेंज हो जाती है विदाउट कन्वर्टिंग इनटू लिक्विड, मतलब ये लिक्विड में चेंज नहीं होती, सॉलिड होती है। देखो लिक्विड में नहीं जाएगी, डायरेक्ट किसमें जाएगी, गैस में। ठीक है, तो ये थे आपके effect of temperature and states, effect of temperature and pressure on states of matter, मतलब कि प्रेशर और टेम्परेचर के चेंज होने पे कैसे जो मैटर है वो एक स्टेट से दूसरी स्टेट में चेंज हो जाता है। अब हमारे पास कुछ इंटेक्स्ट क्वेश्चंस थे पेज नंबर थ्री पे, उस पे फर्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, which of the following are matter, which of the following are matter. मैंने यहाँ पे नोट नहीं किया है तो स्क्रीन पे नहीं दिखेगा आपको, आप अपनी टेक्स्ट बुक्स में देखना। Which, which of the following are matter, उसमें आपको जो मैटर की प्रॉपर्टीज़ बताई है मैंने कि फिक्स्ड डायमेंशंस होती है, फिक्स्ड वॉल्यूम होता है, ये सब होता है मैटर में। तो आप इसमें देखो और बताओ कि इसमें से कौन सा मैटर है। ठीक है, चूज़ करना है आपको, ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ये आप खुद करोगे। फर्स्ट क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन है आपके पास, गिव रीजंस, मैंने यहाँ पे नोट किया है, give reasons for the following observation. ठीक है, आपको फॉलोइंग ऑब्जर्वेशन के लिए गिव रीज़न देना है, मैंने पहले ही बताया आपको रीज़न क्या देना है, मतलब कैसे देना है। The smell of hot sizzling food reaches you several metres away, but to get the smell of food, cold food, you have to go close. इसका सिंपल सा कंसेप्ट है, जो हमारा टेम्परेचर इंक्रीज होएगा, देखो यहाँ पे लिख सकते हो एक्सप्लेनेशन पूरा, when the temperature is increased, ठीक है, जब हीट सप्लाई करोगे टेम्परेचर इंक्रीज होएगा ना, दी काइनेटिक एनर्जी, इसे पूरा लिखना आप लोग, kinetic energy between the particles Kinetic energy of the particles increases and the particles starts moving faster and more freely. ठीक है, काइनेटिक एनर्जी बढ़ने की वजह से क्या होगा, जब पार्टिकल्स तेज चलेंगे तो वो हल्के भी हो जाते हैं, मतलब वो ज़्यादा उड़ने भी लग जाते हैं, वो मोर फ्रीली चलने लग जाते हैं। ठीक है, therefore we can get the smell of hot sizzling food several meters away. ठीक है, ये इसका रीज़न था। मैंने आपको एग्जांपल में वैसे समझाया भी था, बट फिर भी मैंने एक क्वेश्चन छोड़ दिए थे। तो a driver is able to cut through, next question है हमारे पास, a driver is able to cut through water in a swimming pool, what property of matter does the this property या दिस ऑब्जर्वेशन शो? कौन सी है? वैसे आप लोग खुद कर सकते हो इसको। इसकी प्रॉपर्टी है particles of matter have space between them. ठीक है, ये है आपके पेज नंबर थ्री के क्वेश्चंस। इसी में अब लास्ट क्वेश्चन है, वो भी मैंने नहीं किया है इसमें। तो इसमें क्या है, what are the characteristics of particles of matter, ये मैंने आपको करवाए हुए हैं characteristics of particles of matter, तो आप ये कर लेना खुद, उसमें सारे एनलिस्ट कर देना जो, जो भी मैंने आपको पिछले टॉपिक में करवाए थे। ठीक है, particles of matters have space between them, particles of matter are continuously moving, ये सारी चीज़ें लिखनी है इसमें। अब हमारे पास पेज नंबर नाइन पे क्वेश्चंस हैं, वो भी डिस्कस कर लेते हैं। Convert the following temperature to Celsius scale. अब देखो यहाँ पे स्केल क्या है हमारे पास, जीरो डिग्री सेल्सियस कितना होता है, टू सेवेंटी थ्री केल्विन के इक्वल, ये याद रखना है। तो हमें केल्विन को सेल्सियस में चेंज करना है, तो हम इसमें से क्या करेंगे, टू सेवेंटी थ्री माइनस, तो three hundred minus two seventy three कितना आएगा आपके पास, ठीक है, तो ये आ गया आपके पास ट्वेंटी सेवन डिग्री सेल्सियस। ये वाला आप खुद करोगे। नेक्स्ट है हमारे पास, what is the physical state of water at two fifty degree Celsius, gaseous, ठीक है, टू फिफ्टी सेल्सियस में तो उड़ के हवा हो जाएगा वो। और जो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है उसमें आप वेपर्स, क्योंकि हंड्रेड डिग्री सेल्सियस हमारा बॉइलिंग पॉइंट होता है ना, बॉइलिंग पॉइंट हमारा क्या होता है, the temperature at which a liquid start converting into vapours, ठीक है, तो बॉइलिंग पॉइंट है तो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे हमारा एक लिक्विड क्या होगा, वेपर, ठीक है, ये दोनों स्टेट्स हैं। अब नेक्स्ट देखो हमारे पास question, for any substance why does the temperature remains constant during the change of state, ठीक है, क्यों चेंज रहता है? क्योंकि वो जो टेम्परेचर आप उसको सप्लाई करते हैं, नहीं सॉरी, जो आप इसको हीट सप्लाई करते हैं पार्टिकल को, वो जो कन्वर्जन कर रहा होता है ना एक स्टेट से दूसरी स्टेट में, उसमें यूटिलाइज हो जाती है, तो वो टेम्परेचर नहीं बढ़ाती, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखोगे because the heat supplied to the substance is used for the conversion of states of matter, या यहाँ पे लिख सकते हो conversion between the states of matters, ठीक है। तो ये रीज़न है आपका। अब इसमें लास्ट है suggest a method to liquefied atmospheric pressure, sorry atmospheric gas liquefy करनी है। लास्ट आपका पॉइंट यही था, by increasing pressure and reducing temperature, ठीक है। तो ये थे आपके कुछ कंसेप्ट्स और इन टेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट लेक्चर में हम इवेपोरेशन पढ़ेंगे और उसके इफ़ेक्ट्स पढ़ेंगे और इन टेक्स्ट क्वेश्चन और कुछ एक्सरसाइज क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। So thank you, this is all for today.